शास्त्र सिद्धान्त लेश संग्रहस्या प्रथम परिच्छे दे इदं चतुर्थम भाषणं अत्र विशयह शिरवण विधी विचारे परिशंख्या विध्यभाव पक्षव इती ओम शृति स्मृति पुराणाना मालयं करुणालयं अमामि भगवत पादशंकरं लोकशंकरं जननीम सारदाम देवीम रामकृष्णं जगत गुरुम पादपत्मेतयो शृत्वा प्रणामामि मुहुर्मुहु श्रवन विधी विचारे परिसंख्या विधी पक्षव विध्यभाव पक्षच्या परिसंख्या विधी पक्षम अंगी कुर्वंति वार्तिका अनुसारिनह केचन आचार्याह श्रोतव्यह इत्यत्र विधीह नास्ति इति वदंति भामत्यनुसारिनह आचार्याह श्रवन विधी विचारे वार्तिका अनुसारिनाम केचांचिन मतं आदव अस्माभिही इतफ पूर्वं नियम विधी पक्षाह पंच द्रश्टाह अथ वार्तिका अनुसारिनाम केचांचिन आचार्यानाम मतं परीक्ष्यते एतेशाम मते परिसंख्या विधीरस्ति श्रवने वार्तिकम नामकिम श्री सुरेश्वर भगवत पादैही भाष्यकार भगवत पूज्यपादानाम कृतित्रयम आधारी कृत्या कृतं उक्तानुक्त द्विरुक्त चिंतनम वार्तिकम इति प्रतितम शांकर संप्रदाये उक्तानुक्त द्विरुक्त चिंतनम् दुरुक्त चिंतनमिती वेदांते नोच्चेते वार्तिक विषये तत्तु व्याकरण शास्त्रे वार्तिक ग्रंथाह त्रयह संति सुरेश्वर भगवत पादानाम ब्रहदारण्यक भाष्य वार्तिकं तैतिरीयक भाष्य वार्तिकं पंची करण वार्तिकं चेति श्री सुरेश्वर भगवत पादानाम वार्तिकानी नैशकर्म्य सिध्धिही मानसोल्लासह इत्यादीन गरंथा तल्लजान आशिरित्या प्रवरत्तम भाष्य व्याख्यान प्रस्थानम अस्माभिही वार्तिक प्रस्थानम इति उच्यते केचन विद्वांसह अत्र सर्वत्यात्म मुनेहे संक्षेप शारीरकं अपी अंतरभावयंती श्रवन विधि विचारे वार्तिकानुसारिनाम केशांचिद आचारियानाम मतं अथ परीक्ष्यते एतेशाम मते श्रवने परिसंख्या विधिरस्ति केशांचि दाचारियानाम इतिकि मर्थम वार्तिक प्रस्थान आनुसारिनह सर्वेप्याचारियाह परिसंख्या विधिम न मेनिरे केचन इमे नियम विधिम अपिस्वी कुरुवंति वार्तिक प्रस्थान आनुसारिनह यथा संक्षेप शारीरक कारह अता येवा केशांची दाचारियानाम मतं इत्युक्तं एवंचे येतेशाम मते परिसंख्या विधि रस्ति शुरोतव्य है इत्यत्र परिसंख्या विधेहे लक्षणम अपि पूरों अस्माभिही दृष्टं परिसंख्या विधेहे प्रकार द्वयमस्ति तत्र कहा प्रकार हा अत्र अंगी क्रियते श्रवण विशय इतिचेत एकस्मिन शेशिनी द्वयोह शेशयोह नित्य प्राप्तव शेशांतरस्य निवर्ति फलकाह परिसंख्या विधि भेदाह यहा वर्तते सहा अत्र अंगी क्रियते अत्र कह शेशी कौ शेशव अत्र ब्रह्मावगमह शेशी ब्रह्मज्ञानं शेशी वेदांत श्रवनं एकह शेशह व्यापारांतरं अपरह शेशह वेदांत विचारार्थं ब्रह्मावगमं उद्धिष्य यह प्रवर्तते वेदांति सह कदाचित व्यापारांतरेपि प्रवर्तेता इत्यतह ब्रह्मावगमार्थं प्रवर्तस्य वेदांति नहा श्रवणम अपि प्राप्तम व्यापारांतरं अपि प्राप्तम इत्यतह शेशव वेदांत श्रवणम व्यापारांतरंच व्यापारांतर रूपस्य श शेशांतरस्य निवर्त्ये विधिही श्रोतव्यह इति अत्र इदम स्मरणियम यद्यत्र उक्तयोहो शेशयोहो वेदांत श्र्वणं यापारांतरंचा इति शेशयोहो पाक्षिकप्राप्ति रुच्चेते तरही नियम विधिही संभवती यदि तयोहो नित्यप्राप्ति ही कत्यते तरही परिसंख्या विधि ही स्यात एवंचा अत्रास्मा भी ही नियमा विधिर अपी वक्तों शक्यते परिसंख्या विधि ही अपी वक्तों शक्यते अता येव वार्तिका अनुसारिनहा केचन नियम विधिम इच्छंति केचन परिसंख्या विधिम अता उक्तम वार्तिक पक्षियेह अतरा तकारत दोयम स्यात वार्तिक पक्षियेह कि मुक्तम नियमहा परिसंख्यावा विध्यर्थोत्र भवेद्यतहा अनात्मा अदर्षनेनाईवा परात्मानम उपास्महे इती अत्रा नियमा पक्षोपि स्वीकरताहा एत इर आचार्यईः परिसंख्या इत्यपि स्वीकरता प्रकृतियतु इत्तुक्ते वार्तिका अनुसारिनाम एशाम आचारियानाम अत्र मतं परीक्षेते अत्र एतेशाम मते उक्तयोह शेशयोह नित्यप्राप्ति मुखेना परिसंख्या पक्षम वदताम वार्तिका अनुसारिनाम मतं संग्रहीताम नियम विधिम अपि केचन वार्तिका अनुसारिनाह स्वीकुर्वंती कथम ते तथा स्वीकुर्वंती इति चेद वेदांत श्रवणं व्यापारांतरंचेदी शेषयोह साधनयोह पाक्षिक प्राप्ति मुखेन नियम विधिम ते स्वीकुर्वंती इत्येदद अपि स्मर्तव्य शिरवण विधि विचारे अथा भामत्यनु सारिणाम मतं विचारियते एतावता अस्माभिही सप्त पक्षाह द्रष्टाह येशु सप्तसु अपि पक्षेशु शिरवणे विधिरस्ती यकोबी विधिरस्ती इत्येवा मतं आसीत अथा भामत्य नुसारिनाम मतं परीक्ष्यते यत्र शिरवने विधिर नास्ती इती पक्षः समायाता हा भामती इती श्री वाचस्पति मिश्रस्या नवमा शतकी अस्या आचार्यस्या सुवी दिता शारीर कमीमामसा भाष्य व्याख्या उच्यते भवद्विही-भामत्य अधीतपूर्वा अत्र भामत्यनुशारिनाम आचारियानाम शिरवन विधि विशये कफ। पक्षह इती परीक्ष्यमाने अस्मा भीहि केचन विशयाह विशेशता स्मर्त्व्याह संक्षे पशारीरका कारस्य मतात भेदेन भामत्यनुसारिनह किम्वदंती इति प्रथमं शिरवणं आत्मविषयकं जानमेवा इति भामती मतीयाह अंगी कुर्वंती नतु वेदांत वाक्यस्या तात्पर्या नरनयानुकूलह न्याय विचारह अइदं प्राथम्येन शिरवणं आत्मत्यानमेव इति भामती पक्षः वेदांत वाक्यस्य तात्पर्यन्रनयानु कूलं कूलतया क्रियमानह न्याय विचारहास्ति शिरवणं इति संक्षेप शारीरक मतानुसारिनाम पक्षःस्माभी पूर्वं दर्ष्टः सपक्षः भामत्यनुसारिनाम तथा अभीष्टः न एवं शिरवणं आत्मविषयकं जानमेव इति अंगी कृते जाने विध्यभावात शिरवणे विधिह नभवती अथ दृतियम यदि श्रवणं नाम संक्षेप शारीरक मतोक्त दिशा वेदान्त तात्परिय नरनयायक क्रियमानह विचार एव इति अंगी कृते तथा पी भामती पक्षिये ही अंगी कृते अथ यदि संक्षेप शारीरक मतोक्त दिशा असमा भी ही प्रवर्त्यते विचार आर्थम तरही विचार रूपे तस्मिन शिरवणे पी विधिह नभवक्तु शक्यते इति भामती मती आह अंगी कृते कथम शिरवनस्य स्वफलोदेशेन साधनत्वस्य लोकादेव सिध्धत्वात स्वफलार्थम शिरवनस्य साधनांतरेन विकल्पा संभवात स्वफलार्थम शिरवनस्य साधनांतरेन समुच्या संभवात्य इति इत मत्रतात्परियम संक्षे पशारीरक मतोक्त दिशा विचारिय ते जेत भामती पक्षियाह वदंती श्रवनम नाम किम श्रवनमिती वेदांत वाक्य तात्परिय नरनयार्थं क्रियमानह न्याय विचारह भवती इद्रशस्य श्रवनस्या स्वभलोद्देशेना स्वभलंकिम वेदांत वाक्य तात्पर्य निरनया रूपस्वभलोद्देशेना श्रवनस्या न्याय विचार रूपस्य श्रवनस्या साधनत्वं लोकादेव सिद्धमस्ती तस्मात्किम अप्राप्तत्वं नास्ती अतह अपूर्व विधिही नास्ती श्रोतव्या इत्यत्रा तरही नियम विधिरस्तू तदपिना स्व फलार्थं श्रवनस्या उक्त फलार्थं उक्त रूपस्य श्रवनस्या वेदांत वाक्य तात्परिय निर्णय रूप फलार्थं तदर्थं क्रियमानस्या न्याय विचार रूपस्य श्रवनस्या केनापी अन्येन साधनेना विकल् येन पाक्षिका प्राप्ति ही वक्तु शक्यते येन चे नियम विधिही संभवेत तस्माद स्वभलार्थम उक्तरूपस्य श्रवनस्या साधनांतरे न विकल्पोपि न संभवति त्यता हा पाक्षिकत्तुम नागच्यती तस्माद नियम विधिरपि न भवति श्रवने तरही परिसंख्यास्तु इतिचे तदपिना स्व फलार्थम उक्तरूप फलार्थम उक्तरूपस्य श्रवनस्या न्याय विचार रूपस्य श्रवनस्या केना अप्य अन्येन साधनेना समुच्योपिन संभवती परिषंख्या विधिही वक्तु शक्यते निवर्ति मुखेन, अन्यत किमप साधनम, समुच्यये ना, ना गच्छती श्रवनेन सह, उक्त पलार्थम, येना, परिषंख्या विधिर अस्मा भीरंगी कर्तु शक्यते, जा भामतीमती आहा आहु। इदम तात्परियं यत यदी श्रवणं वेदांत तात्परिय निरनयाय क्रियमानहा विचारयेवा इत्यंगी क्रियते तादरशेन विचारेनईवा तात्परिय निरनयाः वेदांतानाम कर्तव्या इत्यतत लोकादेवा सिद्धमस्ती अन्यतकिमपि साधनं विकलपेनवा, समुच्येनवा थेनसह, अशमाभी, कलपईतुमपि नशक्यते येना धियम विधिपक्षोवा, परिसंख्या विधिपक्षोवा संभवेत लोकादेव अस्या साधनत्तुम ज्यातमस्ती इत्यतह अपूर्व विधिपक्षोपी न संभवती तसमाद विधित्रयं संक्षेप शाईरक मतोक्त दिशा श्रवनस्या अर्थकल्पनेपी श्रवनविशये वक्तुम न शक्यते इति भामतीमतियाह दृढयंती एवं आदो श्रवनम ज्यानमेव इत्युक्त्वा भामत्यनुसारिनह वदंती श्रवनम ज्यानमेव ऐदंप्राथम्येन इति स्वीकर्तव्यं तत्र विधिहि नास्ती अत्रकिम भाष्य प्रमाणं गरंथं पठामी अतयेव समन्वय सूत्रे आत्मत्यान विधि निराकरणा अनंतरम आत्मत्यान विधि निराकरणा अनंतरम भाष्यं किमर्थानि तरहि आत्माबारे द्रष्टव्यह इत्यादीनि वचनानी विधि चायानी स्वाभाविकव प्रवरिथि विशया विमुखी करनार्थानी इति ब्रुमहं इत्यादी भाष्यकार भगवत् पुजपादैही आत्मा ज्यान विधि निराकरनम कृतम इति भामत्यनुitarian aha मन्यंते अपिच्या विधिचायानी इती भाश्यकार भगवत पुजबादेही साक्षाद उक्तत्वाद तेशाम अत्र विधिही नेष्टहा इत्यप्य अवगम्यते इती भामत्यनु सारिनाम पक्षाः दुतियम यदि श्रवणं संख्षेप शारीरकमती यही उक्तदिशा वेदान्त तात्पर्य विचार ये वेती स्वीक्रियते तस्य किम्फलं ग्रंथं पठामी यदिच वेदान्त तात्पर्य विचार हश्रवणं तदा तस्य तात्पर्य नर्णय द्वारा वेदान्त वाक्य तात्पर्य नर्णय द्वारा वेदांत तात्पर्य भ्रमसंशय रूप प्रतिबंधक निराष एव फलं न प्रतिबंधक अंतर निराषोवा ब्रम्ह वगमो वा इती यदि संक्षेपशारीर का मतदिशा वेदान्त वाक्य तात्परिय नरणय फलोद्देशेन क्रियमानह न्याय विचार एव श्रवनम इत्यंगी क्रियते चेत इत्यंगी क्रियते तथा पी तस्य किम्भलं वेदान्त तात्परिय भ्रम संशय रूप प्रतिबंधक निरासह नतु प्रतिबंधक आंतर निरासह वा ब्रह्मा वगमो वा अत्र प्रतिबंधक आंतर निरासह इत्यनेन संक्षेपशारीर कोकता भि प्रायस्य खंडनम पूरो मस्माभी दृष्टम संक्षेप शारीरक मते वेदांत वाक्य ताथपर्य नरनयाय क्रियमानम यद शरवणम तस्य किम्भलम इत्वंक्तमासीत पूरुष भ्रांति सम्स्कार रूप प्रदिवंधक निरासार्थम इत्वंक्तम तन्न वेदांत तात्परिय भरमसंषयरूप प्रतिवंधग निरासार्थम इती भामतीमतियाह आहुहु कस्मादेव मुक्तम विचारस्य भरमसंषयरूप प्रतिवंधग निरासह फलं लोकादेव दृस्टमस्ती तदर्थम विधिही नापेक्षित अथा ब्रह्मावगम पिनास्तितस्य फलम इतने न विवरनानुसारि उक्तमत खंडनम कृतम। श्रवनस्य स्वरूप वंगी क्रियते चेद अस्माभी मंतव्यम। इतने भामती पक्षियाह आहु। एतत फलके श्रवने इतुक्ते वेदांत तात्परिय भ्रमसंशे रूप प्रदिबंधग निरास फलके श्रवने। न्याय विचार रूपे श्रवने त्रविधो पि विधिही न संभवती त्यतत पूरमेव अस्माभी विचारितम। एवं भामती पक्षह कहा आत्मत्जान रूपम वा तात्परिय विचार रूपम वास्तु श्रवनम द्वित्रापी विधिस्तु कोपी नास्ती इतु। अथ कस्चन संशयह ननु आत्मत्जाने विचारेच विध्य पेक्षा नास्ती चेदपी। आत्मत्जान रूपम श्रवनम अथवा विचार रूपम श्रवनम इत्युक्तं द्वित्रापी विधिह नसंभवदी इति भामत्यनु सारिनह आहु। अस्तु आत्मत्जाने विचार रूपे वा श्रवने विध्य पेक्षा नास्ती चेदपी। वेदान्त विचारस्य गुरुवधीनत्वम इस्टमेव सर्वेशाम वेदान्तिनाँ तस्मात तत कथम शास्त्रेन बोध्यते यदी श्रवने विधिही नांगी करियते चे इत्यर्था तस्मात प्रश्न करतुहु अयम अभिप्रायहा त्वया आत्मज्याने रूपम श्रवनम इत्यंगी करित्या विधिही खंडिताहा विचारे रूपम वा श्रवनम इत्या श्रित्यापी विधिही खंडिताहा किन्तु वेदान्त विचारस्य गुरुवधीनत्वम्तु तवापी इष्टमस्ति तसमा तदर्थम्वा श्रोतव्यह इत्यत्र श्रवने विधिम अंगी कुरू इती प्रश्न करतु हूँ अभिप्रायहा अत्रोच्यते भामत्यनुसारिभिही सत्यम वेदान्त विचारस्य गुरुवधीनत्वम्त अस्माकमपी इष्टमेवा किन्तु तदर्थम् श्रोतव्यह इत्यत्र विधिही नांगी करतव्यह प्रकार आंतरेण तत्सिध्धंभवती कथम् अत्रोच्यते वेदान्त विचाराय आदव वेदान्तानाम इत्तुक्ते उपनिशदाम अक्षर ग्रहनम अपेक्षितां तद अनंतरं वेदान्तानाम अर्थावगमनं अपेक्षितां अतहा वेदान्त विचारस्य गुरुवधीनत्व बोधनाय आदवकिम् वेदान्तानाम अक्षर ग्रहने गुरुवधीनत्वं नियमनीयम अक्षर ग्रहनम गुरुवधीनम भवेत इति नियमकर्तव्यह ततहा वेदान्तानाम अर्थावगमने गुरुवधीनत्वं नियमन वेदान्तानाम अर्थावगमनं गुरुवधीनं भवेत इति नियम विधिही भवेत इति नियम विधिही कल्पनियाः एवंचकिम वेदान्तानाम अक्षरावाप्ति भलोदेशेन गुरूपसदने नियम विधिही भवेत ततह वेदान्तानाम अर्थावगमनोदेशेन गु प्रतमं वेदान्तानां अक्षरावाप्ति फलोद्धेशेन गुरू पसदने नियम वितिही स्वाध्याय विधिना एवसिध्यति कह स्वाध्याय वितिही स्वाध्यायो धेतव्यहा इति प्रसिध्धह स्वाध्याय वितिही। वेदान्तानाम अर्थावग मनोद्धेशेन गुरूपसदने नियम विधिही तद्धुिज्ञानार्थम स गुरुमेवाभिगच्चेत इति मुंडक वाक्येन सिथ्यति एवं चकिम एवं श्रोतव्याह इत्यत्रा श्रवने विधिम अनंगी कृत्यापी स्वाध्याय विधिमुखेन मुंडक वाक्यमुखेन उक्तेन च अस्माभिही वेदान्त विचारे गुरूपसदनं कर्थव्यमेवा इत्यत्रा नियमनं संपादयितुं शक्यते अथ़ पाक्षिकत्त्वं कत्वमिति पश्यामः वेधान्तानाम अक्षरावाप्ति मुखोद्देशेन गुरूपसदने नियमस्तु स्वाध्याय विधिना अयम नियम विधि रस्तित्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत् पाठाधिरपि प्राप्तः इती पाक्षिकत्व तसमात स्वाध्यायो धेतव्यहा इती नियम विधिना किंक्रियते लिखिता पाठेनतुना गुरुवधीना धेने नईवा अक्षरावाप्ति ही प्राप्तव्या अक्षरावाप्ति ही कर्तव्या इती नियम्यते अथा मुंड़कवाक्य कथम गुरुपसदनेस्या पाक्षिकत्वम प्राप्तम एना तद्विज्ञानार्थम सा गुरुमेवाभि गचेत इति नियम्यते इति जेत तदप्युच्यते अत्र वेदांता अर्थावगमन भलकतया नियमितस्य गुरुवधीन वेदांत विचारस्य पाक्षिकत्वम एवं भवती गुरुवधीन वेदांत विचारवत स्वप्रयतनोपि प्राप्तहास साधनत्वेना इति गुरुवधीन वेदांत विचारस्य पाक्षिकत्वम जात स्वप्रयतनेन कष्चित वेदान्ताना अर्थावगमन भलोद्देशेन प्रवर्ततेचेत तस्यकरते गुरुवधीन वेदान्त विचारह पाक्षिकह जाताह तन माभूत गुरुवधीन वेदान्त विचारेन एवा वेदान्त आर्थावगमन फलोद्देशेन मुमुक्षुहु प्रवर्तेता इति धिया नियमयति तद्विच्ञानार्थम सगुरुमेवा भिगच्चेत इति एवंच श्रवण विधि विचारे सर्वे पक्षाह अस्माभी द्रष्टाह आदो अपूर्व विधि पक्षाह सीथ अनंतरम नियम विधि पक्षाह पंच ततहा परिसंख्या विधि पक्षाह एकह अनंतरम विध्यभाव पक्षाह एकह अपूर्व विधिपक्षाह प्रकतार्थकारस्य नियम विधिपक्षाह विवरनानुसारिनाम विवरनैकदेशिनाम श्रवनं केवलं परोक्षत्यानार्थकम इतिवादिनाम मनसह कारितया श्रवनं अपरोक्षत्यानार्थकम इतिवादिनाम किंच संक्षेप शारीरकानुस परिसंख्या विधि पक्षस्तु वार्तिकानुसारिनां केशांचिद आचारियानां। विध्य भाव पक्षस्तु भामत्यनुसारिनां। एवं सर्वान पक्षान आहत्या श्रोतव्यह इत्यत्र कह विधिही इति विशये अष्टव पक्षाह सिध्धाह एवं श्रवन धिविचारहा अत्र समापितहा